हेलो नमस्कार दोस्तों, आज आपको हम number system का एक ऐसा पोर्शन बताएंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और ऐसा ट्रिक आपको बताएंगे जो कि आपको बिल्कुल समझ में आएगा और आपके परीक्षा में आप कुछ ही सेकंडों में इसको सॉल्व कर देंगे। तो चलिए देखते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, ये टॉपिक आपका है इकाई अंक ज्ञात करना। परीक्षा में बहुत बार पूछा गया और पूछा जाता है और पूछा जाएगा। तो चलिए इकाई अंक आपको हम बताते हैं एक बेसिक से बहुत ही अच्छा। केवल आप जो जो हम नियम बताएंगे वो आप देखते चलना, आपको एकदम बेहतरीन ही समझ में आएगा और जल्दी ही आप इसे लगा ले जाएंगे। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपका है, संख्या इक्कीस सौ सैंतीस पे घात सात सौ तिरपन में इकाई का अंक क्या है। बहुत ही सरल तरीके से बताएंगे, केवल जैसे हम बताएंगे आप उसी तरह नियम को देखना बस। तो इक्कीस सौ सैंतीस में पे घात सात सौ तिरपन क्या करना है आपको, लास्ट वाली संख्या से हमें देखना है। तो लास्ट वाली संख्या ये सात है, सात पे घात सात सौ तिरपन है। तो हमें कुछ नहीं करना है, जो ये घात है हम यहाँ लिख ले रहे हैं कॉपी में, इक्कीस सौ सैंतीस पे घात है सात सौ तिरपन। अब हमें कुछ भी नहीं करना है, हमें क्या करना है, ये सात को केवल देखना। हम सात सात यहाँ निकाल लें, इसके बाद सात पे घात है सात सौ तिरपन। अब हमें ये जो घात है इसको हम पहले चार चार से डिवाइड कर लेंगे। तो सात सौ तिरपन को चार से डिवाइड करेंगे तो चार इक्यानवे चार बचा तीन पैंतीस, चरोड़ बत्तीस, तीन बचा तैंतीस हो गया, चरोड़ बत्तीस, हमारा घात एक आ गया। तो सात पे घात एक बच गया। जो शेषफल बचेगा उसी वही आपको सात के ऊपर लिखना है। तो हम ये कन्वर्ट हो गया सात पे घात एक, मतलब सात पे घात एक मतलब होता क्या है सात, तो इसका इकाई अंक सात ही हो गया। ऑप्शन में है भी, ये देखिए सी वाला ऑप्शन। तो इसी तरह आपको बने रहना है हमारे वीडियो में। आपको भी ये हम क्या आपको बताएं, इक्कीस सौ सैंतीस में इस इक्कीस सौ सैंतीस पे घात सात सौ तिरपन क्या करना है, तो कि लास्ट वाला जो अंक है हमें उसको बाहर निकाल लेना। इसके बाद जो घात है सात सौ तिरपन वो हमें चार से डिवाइड करना है। चार से डिवाइड करने के बाद जो शेषफल रिमाइंडर जो आ रहा है, तो जो रिमाइंडर आ रहा है उसी पे हमें ये कमान लगाना है। तो सात पे घात सात सौ बावन तक कट गया था ये, तो सात पे घात एक आ गया है। सात पे घात मतलब एक ही होता है, इसका इकाई का अंक एक ही होगा। अगला आपका है तेरह पे घात दो सौ तीन।
तेरह पे घात दो सौ तीन है। अब हमें क्या करना है, लास्ट वाला अंक निकाल लेना है। लास्ट तीन है, तीन पे घात दो सौ तीन। अभी ये देख लिए घात कहाँ तक कट जाएगा, घात दो सौ तक कट जाएगा और बचेगा तीन पे घात तीन। अब तीन पे घात तीन है तो आप आसानी से ही निकाल ले जाएंगे। तीन गोड़े तीन गोड़े तीन, तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस में इकाई का अंक क्या निकल के आया, सात। तो इसका इकाई का अंक सात है। इसका भी ऑप्शन देखिए, पहला ए वाला सही है। अगला आपका है बाईस पे घात तेईस, यहाँ लिख ले रहे हैं बाईस पे घात तेईस है। कुछ भी नहीं करना है, जैसे हम बताएं ये दो ले लीजिए, दो बाहर निकाल लीजिए, दो पे घात तैंतीस है। अभी ये बत्तीस बार तो कट जाएगा, दो पे घात तेईस था, दो पे घात ते, तेईस है, तैंतीस नहीं है, ये तेईस है। दो पे घात तेईस अभी बीस तक कट जाएगा, दो पे घात तीन निकल कर आ जाएगा। अब दो पे घात तीन निकल के आया, दो गुड़े दो गुड़े दो, दो दूनी चार दूनी आठ, इसका आंसर आठ हो जाएगा, आठ। ये देखिए ऑप्शन डी वाला है। अगला क्वेश्चन है सात पे घात एक सौ पाँच। अब आपको क्या करना है, सात पे घात एक सौ पाँच आ गया। अब सात पे घात एक सौ पाँच आ गया तो एक सौ चार बार तो कट ही जाएगा ये, सौ बार तो पच्चीस और छब्बीस छब्बीस चौक के एक सौ चार होता है, ये कट जाएगा। सात पे घात एक बच जाएगा, तो सात पे घात एक मतलब सात ही होगा। इसका भी इकाई का अंक एक हो गया, सात हो गया। देखिए ऑप्शन में है सात बी वाला। अगला आपका बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इस तरह का भी हम बहुत बहुत सिंपल तरीके से आपको बताएंगे जो कि आपको एकदम बिल्कुल समझ में आएगा। तो चलिए हम पहले क्वेश्चन उतार ले रहे हैं। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन आपका है छत्तीस सौ इसके ऊपर है, इसके ऊपर है एक वाला क्वेश्चन। क्या है क्वेश्चन, हम आपको एक मिनट ऊपर कर लें थोड़ा। ये है पाँच सौ चौरासी, पाँच सौ चौरासी गुणे तीन सौ अट्ठाईस गुणे पाँच सौ सैंतालीस गुणे छः सौ तेरह।
अब देखिए एकदम सिंपल तरीके से एक बार हम मैच कर लें कि हमारा नंबर सही हम लिखे हैं। पाँच सौ चौरासी गुणे तीन सौ अट्ठाईस गुणे पाँच सौ सैंतालीस गुणे छः सौ तेरह। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, लास्ट वाला जो अंक है उसी का गुणा करवा लीजिए और जो लास्ट में आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो चार अठे बत्तीस, ये देखिए यहाँ बत्तीस निकल गया है। अब क्या करना है, आप तीन छोड़ दीजिए और ये दो आ गया। अब दो का गुणा सात में, सात दूनी चौदह यहाँ से निकला है। फिर एक छोड़ दीजिए, फिर लास्ट वाला अंक का गुणा तीन में कर दीजिए, बारह। अब यहाँ इकाई का अंक बारह मतलब दो निकल कर आ गया आपका। बता रहे हैं आप फिर से देख लीजिए, लास्ट वाला गुणा लास्ट वाले अंक में किए हैं तो चार अठे बत्तीस, बत्तीस यहाँ बत्तीस का गुणा सात में करते, इसके बाद सात का गुणा तीन में करते तो हम पहला अंक छोड़ दे रहे हैं हमें, क्योंकि हमें इकाई का अंक ही ज्ञात करना है। तो ये देखिए चार का गुणा आठ में किए हैं तो बत्तीस निकल के आया, तो हमें इकाई का अंक ही ज्ञात करना है, तो हम दहाई का अंक छोड़ दिए हैं। बत्तीस आया था दो ले लिए हैं, दो का गुणा सात में किए चौदह आ गया, और चौदह में हमें भी फिर भी हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है तो एक छोड़ दिए क्योंकि एक चार इकाई है और एक दहाई हो गया। अब अगला क्या करना है, अब चार का गुणा हमें तीन में करना था तो बारह आया था, तो बारह दो जो है इकाई का अंक था और एक दहाई का अंक, ये भी हो गया, इसका आंसर दो निकल कर आ गया। तो देखिए ऑप्शन में दो है, ये पहला वाला ही ऑप्शन। अब क्या करना है आपको, अगला क्वेश्चन आपका है, ये भी बहुत ही सिंपल तरीके से हम आपको बताएंगे। अगला आपका है छप्पन सौ सत्ताईस, छप्पन सौ सत्ताईस पे घात है एक सौ तिरपन और गुणे छः सौ इकहत्तर, छः सौ इकहत्तर पे घात बहत्तर है। क्वेश्चन एक बार मैच करवा लेते हैं। क्वेश्चन आपका है छप्पन सत्ताईस पे घात एक सौ तिरपन है गुणे छः सौ इकहत्तर पे घात बहत्तर है। अब हम जैसे वो वाला बताए थे सेम इसी तरह देखिए नंबर कितना बड़ा है, देखकर डर लगेगा, लेकिन हम आपको बताएं हैं जो पहले वाला प्रोसेस सेम वही कर लीजिए। अब आपको क्या करना है, हमें सात इसमें से निकाल कर बाहर लाना है। सात पे घात एक सौ तिरपन, सात पे घात एक सौ तिरपन हो गया। अब ये घात जो है इसे चार से डिवाइड कर लीजिए, तो चार से डिवाइड कर लेंगे तो एक सौ बावन बार ये कट जाएगा। अच्छा आपको काट कर दिखा रहे हैं हम, चार तिहाई बारह, तीन बचा तैंतीस हो गया, बत्तीस में कट जाएगा, एक बचेगा, सात पे घात ये एक बच गया। और गुणे अब इसको कर ले रहे हैं, एक पे घात चाहे जितना हो वो एक ही होता है। अब ये देखिए एक पे घात एक, अब ये क्या बाहर निकल कर आ गया, सात गुणे एक बराबर सात, इसका इकाई का अंक सात ही होगा। देखिए इसमें ऑप्शन में सी वाला है, सी वाला सही है। अब अगला आपका क्या है, अगला है देखिए सात पे घात पंचानवे माइनस तीन पे घात अट्ठावन, सात पे घात पंचानवे माइनस तीन पे घात अट्ठावन, ये कोष्टक के अंदर है। सेम हम जिस तरह से बताए हैं उसी तरह ये भी लगेगा, एकदम सिंपल तरीके से, कुछ घबराना बिल्कुल नहीं है। देखिए कितना बड़ा नंबर है, देखने में तो डर लगेगा, छोड़कर चले जाएंगे, लेकिन हम जो ट्रिक आपको बताएं एकदम बेहतरीन समझ में आया होगा आपको। क्या करना है, अब ये देख लीजिए, सात पे घात पंचानवे है तो ये बानवे बार तो कट जाएगा, या काट के देख लेते हैं, नौ नौ आठ चार दो नहीं दो बार जाएगा, एक बच जाएगा, पंद्रह, पंद्रह तीन बार कटेगा, बारह हो जाएगा, तीन बच जाएगा, ये बानवे बार कट जाएगा। सात पे घात तीन आया है, ये सात पे घात तीन आ गया, सात पे घात तीन, तो सात पे घात तीन, सात सत्ते उनचास, सात गुणे सात गुणे सात हम यहाँ लिख ले रहे हैं। इसके बाद माइनस में, अब ये देखिए तीन पे घात, ये इसका घात काट लीजिए चार से, तो चार एक चार अट्ठारह, चार चौके सोलह, दो आ जाएगा, छप्पन तक कट जाएगा, तीन पे घात दो आ गया, तीन पे घात दो, अभी तीन पे घात दो मतलब तीन तरीका नौ हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, सात सत्ते उनचास, उनचास ये यहाँ गुणा करवा लीजिए, उनचास गुणे सात, सात नौ तिरसठ और सात चौक अट्ठाईस और छः, अट्ठाईस और छः चौंतीस हो जाएगा, ये तीन सौ तिरालीस, और माइनस आपको नौ करना है। अभी यहाँ आप गुणा करवा के लास्ट में सात सत्ते उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस होता है, तो ये तीन तीन में से नहीं घटेगा, क्योंकि ये बड़ा नंबर इसमें से घटाना था, तो हमें बड़ा नंबर करने के लिए इसे हमें पूरा तीनों का गुणा करवा कर बड़ा नंबर लेना चाहिए था, लेना पड़ेगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ अगर जो हम सात सत्ते उनचास और नौ सत्ते तिरसठ कर लेते तो तीन आया था यहाँ, लेकिन इसमें घटाना था, क्योंकि घटाना नौ है, इसलिए हम तीनों का गुणा करवा लिए हैं। अब ये तीन सौ तिरालीस में से नौ आसानी से घट जाएगा, और हम एकदम सिंपल तरीके से बता देंगे कि इसका इकाई का अंक कितना होगा। अब ये देखिए तीन सौ तिरालीस में से माइनस नौ। अब ये देखिए तेरह में से नौ गया तो चार आ गया। अब यहाँ तीन बचा, तीन का तीन और तीन, तीन सौ चौंतीस। अब इसका इकाई अंक चार आ गया, इसका इकाई अंक चार आ गया, तो इसका आंसर चार हो गया। अब यहाँ देखिए ऑप्शन में बी बैठा है एकदम सिंपल तरीके से। अगला क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन आपका है छत्तीस चौरानवे चौरानवे पे घात सत्रह तिरानवे और गुणे छः सौ पंद्रह पे घात तीन सौ सत्रह और गुणे आठ सौ इकतालीस पे घात चार सौ इक्यानवे। ये भी एकदम सिंपल तरीके से हम आपको बताएंगे, केवल आप लास्ट तक वीडियो में बने रहें, हम आपको एकदम सिंपल तरीके से बता देंगे। अब चलिए देखते हैं, पहले हम क्वेश्चन उतार लें। क्वेश्चन क्या था, छत्तीस चौरानवे पे घात था सत्रह सौ तिरानवे, इसके बाद गुणा का सिंबल बना था तो गुणा लगा लें। अब क्या था, छः सौ पंद्रह, छः सौ पंद्रह पे घात तीन सौ सत्रह था, फिर गुणा। अगला है आठ सौ इकतालीस पे घात था चार सौ इक्यानवे। अब सेम उसी तरह ये भी लगेगा, कुछ भी आपको एकदम घबराना नहीं है, जैसे हम बताएं सेम उसी प्रोसेस से आप इसको निकाल लीजिए। अब ये, ये देखिए चार यहाँ निकाल ले रहे हैं, चार पे घात आपका हो जाएगा सत्रह सौ तिरानवे। अब ये घात को चार से डिवाइड कर लीजिए, ये देखिए चार एक चार चौके सोलह एक बचा, चार चौके सोलह तीन उन्नीस होता है, तो तीन बचा तैंतीस, चार पे घात ये एक निकल कर बाहर आ गया। अभी देखिए गुणा है तो गुणा निकाल लीजिए यहाँ, एकदम आप हम आपको एकदम सरल तरीके से बताएं जो कि एकदम बिल्कुल समझ में आएगा, कितनों से बड़ा बड़ा नंबर रहेगा आप आसानी से इसे निकाल सकते हैं। अगला आपका है 615 पे घात 317 था, तो ये पाँच वाला हम आपको पाँच का एक और ट्रिक बता दे रहे हैं कि पाँच में निकाल ले रहे हैं इसको, पाँच पे इसको चार से डिवाइड करेंगे तो चार सत्ते अट्ठाईस और तीन सत्ताईस, पहले यहाँ बाहर निकाल लें इसको, पाँच पे घात तीन सौ सत्रह हो जाएगा। अब घात इसका डिवाइड कर रहे हैं चार से, तो चार सत्ते अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन इकतीस होता है, अट्ठाईस और सैंतीस हो गया, तो चार नौ छत्तीस, एक बच जाएगा, तो ये पाँच पे घात एक बच गया। अगला आपको क्या करना है, एक पे घात चाहे जितना रहे वो एक ही रहेगा और गुणे एक पे घात एक। अब ये देख लीजिए कितना आसानी से सब बाहर आ गया। ये चार पे घात मतलब चार होगा, ये पाँच पे घात, पाँच पे घात एक था तो ये पाँच ही होगा, और गुणे ये एक हो गया तो चार पंचे बीस और बीस गुणे एक इसका जीरो होगा, इकाई का अंक इसका जीरो निकल कर आ गया। ये देखिए ऑप्शन में बैठा है ये ये वाला। अगला क्वेश्चन आपका है तीन पे घात इकसठ, तीन पे घात इकसठ, छः पे घात तिरालीस, सात पे घात बयासी। अगला आपका है तीन पे घात इकसठ और गुणे छः पे घात तिरालीस और गुणे सात पे घात बयासी। बिल्कुल घबराना नहीं है, एक बार आप केवल इस नियम को जान जाएंगे तो आपका इकाई का अंक एकदम बेहतरीन समझ में आ जाएगा। तो चलिए क्या करना है, तीन पे घात ये देखिए साठ तक कट जाएगा, चार से घात, ये घात चार से ही काटना है हमेशा, ये चार से कट जाएगा तो तीन पे घात एक बाहर निकल कर आ जाएगा। गुणे का सिंबल है, गुणे पे लगाइए। अब ये देखिए ये छः पे घात तिरालीस है तो चार से घात काटेंगे तिरालीस तो चार चार छः पे घात तीन बाहर आ जाएगा। अगला आपका है सात से घात बयासी, अस्सी तक कट जाएगा क्योंकि चालीस दूनी अस्सी होता है और चार से घाते काटना था तो ये सात पे घात सात पे घात दो निकल कर बाहर आ गया। अब इसे गुणा कर लीजिए, ये तीन ही होगा और ये छः पे घात तीन छः चौक छत्तीस छक्का दो सौ सोलह होता है और गुणे अब ये सात सते उनचास आ गया। अब कुछ भी नहीं करना आपको, सात सते ये उनचास हो गया। अब कुछ भी नहीं करना इसमें, इसमें क्या है आपका गुणा करवा लीजिए लास्ट लास्ट अंक का। ये देखिए तीन छक अट्ठारह, हमें इकाई का अंक ज्ञात करना है तो एक छोड़ दिए हैं। अब आठ आ गया, अब आठ का गुणा नौ में करना है, नौ आठ बहत्तर। अभी इसका इकाई का अंक हमें इकाई का अंक ही ज्ञात करना है क्योंकि टॉपिक ही वही है, तो ये बहत्तर में इकाई का अंक दो एकदम आ गया आंसर। ये देखिए ऑप्शन में बी वाला बना है। अगला क्वेश्चन आपका है सत्रह पे घात, सत्रह पे घात है आपका उन्नीस सौ निन्यानवे प्लस है ग्यारह पे घात उन्नीस सौ निन्यानवे माइनस सात पे घात उन्नीस सौ निन्यानवे। ये भी हम आपको बताएंगे एकदम सिंपल तरीके से, केवल आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। क्या करना है हमें, सात निकाल कर और इसके घात को जो है चार से डिवाइड करना है पुरानी तरह। अब ये सात बाहर निकला और उन्नीस सौ निन्यानवे था, तो उन्नीस सौ निन्यानवे को चार से डिवाइड करेंगे। देखिए यहाँ चार से डिवाइड करेंगे, चार चौके सोलह, तीन निकल कर आ गया, उनतालीस हो गया, छः चौक छत्तीस, फिर तीन निकला, फिर छः चौक छत्तीस, सात पे घात तीन यहाँ। इसके बाद ये देखिए सात पे घात तीन निकल कर आ गए यहाँ बाहर। इसके बाद बीच में प्लस का सिंबल लगा था, ये देखिए, तो यहाँ प्लस लगाइए। इसके बाद ये देखिए ग्यारह, ग्यारह में ये एक ही निकल कर आएगा, क्योंकि हम करके आपको बता दे रहे हैं ग्यारह एक पे घात उन्नीस सौ निन्यानवे था, तो ये देखिए ये एक पे घात एक ही निकल कर आएगा, क्योंकि एक का गुणा जितनी बार करेंगे वो हर बार एक ही आएगा। अब माइनस लगा है तो माइनस लगा लीजिए। इसके बाद ये देखिए सात पे घात ये भी उतना ही आएगा, ये माइनस में है। देखिए सात पे घात यहाँ पहले ही किए हैं, यहाँ भी करके आपको बता दिए, सात पे घात तीन ही निकल कर आएगा। अब ये देखिए ये प्लस में था, ये माइनस में था, तो ये प्लस में ये माइनस में कट गया जाएगा, एक पे घात एक मतलब इसका इकाई अंक एक ही होगा। ये देखिए ऑप्शन ए वाला सही है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आया आया होगा। अगर जो आया है तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह हम आपको अच्छी अच्छी वीडियो लाते रहेंगे जो कि आपकी परीक्षा में बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक था ये number system का, और वीडियो हम लाएंगे। Thank you. वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें प्लीज़।